समय का प्रभाव एक आवश्यक विषय। वाणीपीडिया से सौभाग्य के मार्ग और अज्ञान के अंधकारमय क्षेत्र के मार्ग के संबंध में कोई कितना भी अज्ञानी क्यों न हो, हर कोई शाश्वत समय के प्रभाव से अवगत है, जो हमारी भौतिक गतिविधियों के सभी प्रभावों को नष्ट कर देता है। शरीर का जन्म एक निश्चित समय पर होता है और समय का प्रभाव तुरंत उस पर कार्य करता है। शरीर के जन्म की तिथि से मृत्यु का प्रभाव भी क्रियाशील होता है। उम्र बढ़ने से शरीर पर समय का प्रभाव पड़ता है। यदि कोई व्यक्ति 30 या 50 वर्ष का है तो समय के प्रभाव ने उसके जीवन की अवधि के 30 या 50 वर्ष पहले ही निगल लिए हैं। srila prabhupada की पुस्तकें, व्याख्यान, वार्तालाप और पत्र इस आवश्यक विषय की व्यापक प्रस्तुति प्रदान करते हैं, जैसा कि वाणी कोट्स इन्फ्लुएंस ऑफ टाइम श्रेणी में देखा गया है। उनकी पुस्तकों का एक परिचय निम्नलिखित आठ उद्धरणों में दिया गया है। srila prabhupada की पुस्तकों से उद्धरण। कृष्ण भावनामृत में लगे भक्तों के लिए वैकुंठ वातावरण में समय का कोई प्रभाव नहीं होता है। भौतिक संसार में समय का प्रभाव सब कुछ नष्ट कर देता है, लेकिन वैकुंठ वातावरण में समय या देवताओं का कोई प्रभाव नहीं होता है, क्योंकि वैकुंठ ग्रहों में कोई देवता नहीं है। यहाँ हमारी गतिविधियां विभिन्न देवताओं द्वारा नियंत्रित होती हैं। भले ही हम अपने हाथ और पैर हिलाते हैं, हमारी क्रिया देवताओं द्वारा नियंत्रित होती है। श्रीमद् भागवत तीन दशमलव दो पाँच अड़तीस चार सहस्राब्दियों के चक्र की अंतिम सहस्राब्दी यानी कलयुग में समय के प्रभाव से सभी भौतिक वस्तुओं की शक्ति क्षीण हो जाती है। इस युग में आमतौर पर लोगों के भौतिक शरीर की अवधि बहुत कम हो जाती है और स्मृति भी कम हो जाती है। पदार्थ की क्रिया का भी उतना प्रोत्साहन नहीं है। श्रीमद् भागवत एक अप्रैल सत्रह डैश अठारह। यमराज भगवान के सर्वोच्च व्यक्तित्व के प्रतिनिधि हैं और वे प्रत्येक जीवित इकाई की मृत्यु को नियंत्रित करते हैं। फिर भी उन्हें भक्तों से कोई लेना देना नहीं है। केवल अपनी आंखें झपकाने मात्र से काल रूपी व्यक्ति संपूर्ण ब्रह्मांडीय अभिव्यक्ति को नष्ट कर सकता है, लेकिन उसका भक्त से कोई लेना देना नहीं है। दूसरे शब्दों में, भक्त द्वारा इस जीवन काल में की गई भक्ति सेवा समय के द्वारा कभी नष्ट नहीं हो सकती। ऐसी आध्यात्मिक संपत्तियां समय के प्रभाव से परे रहकर अपरिवर्तित रहती हैं। श्रीमद् भागवत चार दशमलव दो चार छप्पन। हर कोई समय की गतिविधियों से डरता है, लेकिन एक भक्त जो जानता है कि समय भगवान के सर्वोच्च व्यक्तित्व का एक और प्रतिनिधित्व या अभिव्यक्ति है, उसे समय के प्रभाव से डरने की कोई बात नहीं है। रूप भेदस्पदम वाक्यांश बहुत महत्वपूर्ण है।
समय के प्रभाव से कितने ही रूप बदलते रहते हैं। श्रीमद् भागवत 29 मार्च 1937। जब तक कोई पूरी तरह से शुद्ध भक्ति में स्थित नहीं हो जाता, तब तक मुक्ति की कोई गारंटी नहीं है, भले ही वे स्वर्गीय ग्रहों या निर्विशेष ब्रह्म तेज तक पहुंच गया हो। हालांकि किसी भक्त की उपलब्धि समय के प्रभाव से कभी नष्ट नहीं होती है। भले ही कोई भक्त भक्ति सेवा को पूरी तरह से निष्पादित नहीं कर सकता है, अपने अगले जीवन में वह वहीं से शुरू करता है जहां से उसने छोड़ा था। ऐसा अवसर कर्मियों और ज्ञानियों का नहीं दिया जाता जिनकी उपलब्धियां नष्ट हो जाती हैं। श्रीमद् भागवत चार दशमलव दो चार छप्पन। ऐसा इसलिए है क्योंकि सनातन की प्रकृति अपरिवर्तनीय है। जो कुछ भी समय और परिस्थितियों के प्रभाव में बदलता है वह सनातन नहीं है। इसलिए जो कुछ भी रूप या गुणवत्ता में कुछ भी बदलता है उसे सनातन के रूप में स्वीकार नहीं किया जा सकता है। एक भौतिक उदाहरण देने के लिए, सूर्य सैकड़ों और लाखों वर्षों से अपनी किरणें फैला रहा है और यद्यपि ये एक भौतिक रूप से निर्मित वस्तु है, फिर भी इसका रूप और किरणें अपरिवर्तित हैं। अन्य ग्रहों की आसान यात्रा अध्याय एक। हर कोई जीवन के अंतिम चरण के प्रति सचेत रहता है जब उसे मृत्यु के क्रूर हाथों का सामना करना पड़ेगा, लेकिन कुछ लोग अपनी उम्र और परिस्थितियों को ध्यान में रखते हैं, समय के प्रभाव से खुद को चिंतित करते हैं और इस प्रकार पवित्र गतिविधियों में संलग्न हो जाते हैं ताकि भविष्य में ऐसा न हो। निम्न कुल या पशु प्रजाति में रखा जाए। आमतौर पर लोग इंद्रिय भोग से जुड़े होते हैं और इसलिए स्वर्गीय ग्रहों पर जीवन की आकांक्षा करते हैं। श्रीमद् भागवत तीन दशमलव दो नौ चार। जीव को दिव्य स्थिति में स्थित होना होता है जहां न तो समय का प्रभाव होता है और न ही भौतिक ऊर्जा का। बद्ध जीवन में जीव भूत, वर्तमान और भविष्य के स्वप्न में समय के प्रभाव के अधीन होता है। मानसिक सट्टेबाज ज्ञान की खेती और अहंकार पर विजय के माध्यम से वासुदेव या स्वयं सर्वोच्च भगवान बनने की भविष्य की अटकलों के माध्यम से समय के प्रभाव पर विजय पाने की कोशिश करता है, लेकिन प्रक्रिया सही नहीं है। श्रीमद् भागवत दो दशमलव नौ तीन।